मंदिरों में, घरों में, पूजा पाठ में, सभी जगहों पर कॉटन विक का यूज़ किया जाता है और उसे हम रुई की बत्ती भी बोलते हैं। तो क्या आपको रुई की बत्ती का बिजनेस करना चाहिए या कॉटन विक का बिजनेस करना चाहिए? तो दोस्तों, जितनी डिमांड कॉटन विक की है उससे कहीं ज़्यादा cotton wick business में कंपटीशन भी है। तो क्या कंपटीशन की वजह से आपको ये बिजनेस नहीं करना चाहिए? ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो मैंने आपको इस video में बताया है कि आपको मशीन कहाँ से लेनी चाहिए, आपको मार्केटिंग और सेल्स कैसी करनी चाहिए, आपको पूरा का पूरा कॉस्ट एनालिसिस बताया है। अगर कहीं आपको इसके बाद में भी लॉस हो रहा है तो आप कैसे इस बिजनेस को प्रॉफिटेबल कर सकते हैं, तो इस video को लास्ट तक देखिए, आपको सारी की सारी इंफॉर्मेशन इस video में मिल जाएगी कॉटन विक के बिजनेस से रिलेटेड। तो मेरा नाम है Rahul Chhari और स्वागत है आप सभी का Business Idea in Hindi में। यहाँ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि बिजनेस कैसे करें और कम पैसे खर्च कर कर अपना बिजनेस कैसे स्टार्ट करें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए स्टार्ट करते हैं। अब हम बात करते हैं मशीन की। तो कॉटन विक के बिजनेस में दो टाइप की मशीन यूज होती हैं, एक मैनुअल मशीन और एक सेमी ऑटोमेटिक मशीन। अगर कहीं मैं आपसे बात करूं मैनुअल मशीन की, तो मैनुअल मशीन आपको मिलती है 15 से बीस हजार के बीच में। और अगर कहीं मैं आपसे बात करूं सेमी ऑटोमेटिक मशीन की, तो सेमी ऑटोमेटिक मशीन आपको मिल जाती है 20 से पच्चीस हजार रुपए के बीच में। आपको कहीं जगह पर आपने video देखी होंगी, वहां पर प्राइस कुछ ज़्यादा है, लेकिन अगर कहीं आप इंडिया मार्ट पे सर्च करेंगे तो आपको कंपैरेटिवली थोड़ी कम प्राइस में मशीन मिल जाएगी। लेकिन दोस्तों एक बात का ज़रूर ध्यान रखना, मैनुअल मशीन आपको स-, और सस्ते में भी मिल सकती है, लेकिन उस मशीन की क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं होगी। मशीन बार-बार ख़राब होने लगती है, जैसा मैंने काफ़ी रिसर्च करने के बाद पता किया। तो आप अच्छी रिलायबल और ट्रस्टेड कंपनी से ही मशीन खरीदें, चाहे वो आपको दो चार हज़ार रुपये ज़्यादा महंगी क्यों ना पड़ जाए, क्योंकि इसमें मशीन बंद होती है तो आपका पूरा का पूरा प्रोडक्शन रुक जाता है। इसलिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा दो चार हज़ार रुपये आप ज़्यादा पे कीजिए और अच्छी मशीन लीजिए। आपको अच्छी मशीन मिल जाएगी पंद्रह से बीस हज़ार रुपये के बीच में, अगर कहीं आप खुद से इंडिया मार्ट पे सर्च करेंगे तो। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों ये हो गई हमारी मशीन की बात। अब हम बात करते हैं एम्प्लॉय की, आपको कितने एम्प्लॉय चाहिए। तो दोस्तों आपको मेनली दो लोग तो चाहिए ही चाहिए, क्योंकि एक बंदा सेल्स संभालने के लिए और एक बंदा मशीन को ऑपरेट करने के लिए। अगर कहीं मान लीजिए दोनों काम आप खुद से करेंगे तो ना ही आप सेल्स अच्छे से कर पाएंगे, ना ही आप मशीन को ऑपरेट कर पाएंगे। इसलिए मिनिमम पाँच हज़ार रुपये महीने से आप एक बंदे को हायर कर सकते हैं अपने शहर में।
जो आपके लिए मशीन को ऑपरेट करेगा और उससे कॉटन विक बनाएगा। आपको आसानी से कोई भी बंदा मिल जाएगा, आपको ट्रेनिंग उसको दिलानी है और ट्रेनिंग दिलाने के बाद वो रेडी हो जाएगा। और सेल्स का काम सारा का सारा आपको देखना है, क्योंकि ये पूरा का पूरा बिजनेस डिपेंड करता है सेल्स पर, और यही बिजनेस नहीं, हर बिजनेस डिपेंड करता है सेल्स पे। तो दोस्तों, आपको दो लोगों की ज़रूरत पड़ने वाली है इस बिजनेस में। दो लोगों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है इस बिजनेस में, एक आप और एक आपका मशीन ऑपरेटर। ठीक है दोस्तों, तो अब हम बात करते हैं कॉस्ट एनालिसिस की। सबसे पहले हम दोनों मशीन का प्रोडक्शन निकाल लेते हैं कि कौन कितना प्रोडक्शन करता है। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ मैनुअल मशीन की। तो मैनुअल मशीन में आप प्रोडक्शन कर सकते हो दो से ढाई किलो। ढाई किलो अगर कहीं आप कुछ ज़्यादा ही मेहनत करोगे तभी निकाल पाओगे। ठीक है दोस्तों, और मैं बात करूँ सेमी ऑटोमेटिक मशीन की, तो सेमी ऑटोमेटिक मशीन में आप तीन से साढ़े तीन किलो तक प्रोडक्शन निकाल पाते हो। ये भी सेम तभी होगा जब आप ज़्यादा मेहनत करोगे। हम मैनुअल मशीन को लेके चलते हैं। मान लीजिए आपको दो किलो प्रोडक्शन डेली मिल रहा है, यानी कि तीस दिन में आपको साठ किलो प्रोडक्शन होगा। हमने निकाल लिया है महीने भर का हमारा साठ किलो प्रोडक्शन है। अब हम एक किलो कॉटन विक का प्रोडक्शन का कॉस्ट निकालेंगे कि एक किलो में हमारी कितनी कॉस्ट आती है और हमें कितना प्रॉफिट होता है। तो कॉटन विक बनाने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती है कॉटन की, और कॉटन की रेट एक सौ अस्सी रुपये से लेकर दो सौ रुपये तक मार्केट में अवेलेबल है। आप जितना ज़्यादा रिसर्च करेंगे उतने कम दाम में आपको कॉटन मिल जाएगी। कॉटन के बाद बीस रुपये आप पैकेजिंग का मान लीजिए और तीस रुपये आप अलग एक्सपेंसेस मान लीजिए, तो टोटल कॉस्ट आती है आपकी ढाई सौ रुपये कॉटन विक को बनाने में। याद रखिए इसमें मैंने लेबर कॉस्ट ऐड नहीं की अभी। ये तो हो गई आपकी बात कि रॉ मटेरियल कितने में बन के रेडी हो जाएगा। अब हम बात करते हैं एक किलो में आपके कितने पीस बनकर रेडी होंगे। तो एक किलो में हज़ार ग्राम होते हैं। अब ये डिपेंड आप पर करता है, आपको छः ग्राम की पैकिंग बनानी है, आठ ग्राम की पैकिंग बनानी है या फिर दस ग्राम की पैकिंग बनानी है। अगर कहीं मैं आपसे बात करूं, आप आठ ग्राम की पैकिंग बनाते हैं तो हज़ार को हम आठ से डिवाइड करेंगे तो हमारा आ जाता है 125, यानी कि हमारे 125 पीसेस बनेंगे। अगर कहीं आप 10 ग्राम का पैकेट बनाओगे तो हज़ार डिवाइडेड बाय 10 करेंगे तो हमारा आता है 100 पीसेस, यानी कि हमारे 100 पीस बनेंगे। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आप कितने ग्राम की पैकेजिंग कर रहे हो। अब हम बात कर लेते हैं सेलिंग प्राइस की और प्रॉफिट की। मान लीजिए आठ ग्राम का पैकेट आप छः रुपये में रिटेलर को देते हो तो आप सिक्स इंटू वन ट्वेंटी फाइव करोगे, यानी कि छः रुपये से आप एक सौ पच्चीस पैकेट का मल्टीप्लाई करोगे तो आपका टोटल होता है साढ़े सात सौ रुपये। और जैसा हमने स्टार्टिंग में कॉस्ट निकाली थी, हमारी एक किलो कॉटन विक बनाने की कॉस्ट ढाई सौ रुपये आ रही थी। तो अब हम इसमें से ढाई सौ रुपये माइनस कर देते हैं। साढ़े सात सौ में से ढाई सौ माइनस करेंगे तो पाँच सौ रुपये आपका प्रॉफिट निकल कर आ जाता है। अब अगर कहीं आप पाँच सौ इंटू तीस करेंगे तो पंद्रह हज़ार रुपये महीने का होता है, यानी कि एक cotton wick machine लगाने पर आपको पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट होता है। इसे हम प्रॉफिट भी नहीं कह सकते क्योंकि अभी हमने इसमें लेबर कॉस्ट इंक्लूड कर रखी है। अगर कहीं आप पाँच हज़ार रुपये इसमें से माइनस कर देते हो, लेबर कॉस्ट निकाल देते हो, तो आपकी कॉस्ट आती है दस हज़ार रुपये एक cotton wick machine लगाने के बाद। तो अब आप सोचेंगे इसमें तो मुझे कुछ ज़्यादा फ़ायदा नहीं है, तो रुकिए अब हम प्रॉफिट का एनालिसिस कर लेते हैं। आपकी एक किलो कॉटन विक बनकर रेडी होती है ढाई सौ रुपये में और एक किलो कॉटन विक में आपके 125 पीसेस होते हैं। अगर कहीं हम एक पीस की कॉस्ट निकालें तो 250 डिवाइडेड बाय 125 आपकी कॉस्ट आती है दो रुपये पर पीस और आप इसे मार्केट में सेल करते हो छः रुपये में। तो आप देखिए हम छः में से दो को माइनस करते हैं तो चार रुपये हमको प्रॉफिट बचता है, यानी कि 100% profit percentage हमारा है इसमें। ये देखिए यहाँ पर आपका कितना ज़्यादा profit percentage है, ऐसा शायद ही किसी किसी बिजनेस में होता है। ठीक है दोस्तों, यहाँ पे सबसे जो मेन प्रॉब्लम है वो है रोटेशन की। एक बार कोई कॉटन विक को खरीद लेता है, आपका कस्टमर की बात कर रहा हूँ मैं, तो वो कॉटन विक को पंद्रह दिन बाद या फिर सीधा बीस पच्चीस दिन बाद ही खरीदता है। तो इसमें आपका रोटेशन स्लो है, इसीलिए आपको प्रॉफिट में कैसे आना है मैं आपको आगे बताऊंगा। हम बात करते हैं मार्केटिंग की। तो कॉटन विक को आप एक पैकेट में पैक कर कर रिटेलर को देते हो, उसी टाइम मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप रिटेलर को उस पैकेट में दो तो उसके ऊपर जो कागज़ रहता है उस पर आप नॉर्मल डिज़ाइन प्रिंट कर कर मत दीजिए, उस पर काफ़ी इफेक्टिव डिज़ाइन प्रिंट कर कर दीजिए। आप कुछ अच्छा कोड भी उसके ऊपर लिख सकते हैं भगवान से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, अगर कहीं आपकी ब्रांड का नाम आप मुझे नीचे कमेंट में बताओगे तो मैं आपको कुछ राइमिंग दे सकता हूं जिसे आप यूज़ कर सकते हैं अपने उस डिज़ाइन के ऊपर। तो मुझे आप अपनी ब्रांड का नाम बताइए नीचे कमेंट में, मैं पूरी कोशिश करूंगा उसकी राइमिंग बनाने की जिससे आप उस डिज़ाइन को अपने पैकेट के ऊपर लगा सको। जैसा आप इस पे देख पा रहे हो, ये काफ़ी नॉर्मल सा डिज़ाइन है, आप काफ़ी अट्रैक्टिव सा डिज़ाइन बना सकते हो मार्केटिंग के लिए जिससे कस्टमर आपको याद रखे। ठीक है दोस्तों।
अब हम बात करते हैं सेल्स की। आप अपने कॉटन विक को कहां कहां पर बेचोगे? तो आप अपने कॉटन विक को जनरल स्टोर पर बेच सकते हो, किराना स्टोर पर बेच सकते हो, पूजा की सामग्री मिलती है उन दुकानों पर बेच सकते हो, और आपके आसपास में जितने भी मंदिर हो उनके पास में प्रसाद का स्टॉल ज़रूर लगता है, आप वहां पर भी जाकर अपना कॉटन विक को बेच सकते हो। तो आपका मुझसे ये सवाल होना चाहिए, क्या रिटेलर दुकानदार आपसे एक बार में आपका कॉटन का विक ले लेगा? बिल्कुल नहीं। जैसा मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, मार्केट में कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा है, तो आपको नई नई स्ट्रेटजी लगानी पड़ेगी और कम प्राइस में रिटेलर को देना पड़ेगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर कहीं मैं बात करूँ आठ ग्राम का पैकेट अगर कहीं कोई मैन्युफैक्चरर दुकानदार को सात रुपये में दे रहा है तो आपको उसे साढ़े छः रुपये में या फिर छः रुपये में देना होगा। तो इससे चांसेस बढ़ जाते हैं कि वो आपके कॉटन विक को अपनी रिटेल स्टोर में रख ले, लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो आपके कॉटन विक को रखेगा ही रखेगा। तो फिर आपके पास दूसरी कौन सी स्ट्रेटेजी हो सकती है? आपके पास दूसरी स्ट्रेटेजी ये हो सकती है कि आप दुकानदार से बोल दो कि आप मेरा माल पंद्रह दिन तक अपनी दुकान पर रखे रहने दें, अगर कहीं ये बिकता है तो आप मुझे इसके बदले में पैसे दे दें, नहीं तो फिर मैं अपना सामान पंद्रह दिन बाद वापस ले जाऊंगा। तो इसमें वो ज़रूर मान जाएगा दोस्तों। अब हम बात करते हैं प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाने की। तो कॉटन विक का बिजनेस काफ़ी बड़ा बिजनेस है और ये कैटेगरी में काफ़ी सारे बिजनेस आते हैं, जैसे अगरबत्ती वाला बिजनेस हुआ, कैंपर बिजनेस हुआ और धूप बत्ती वाला बिजनेस हुआ। तो अगर कहीं आपके एक बार काउंटर्स जम जाते हैं तो आप इन सामानों को भी उन दुकानों पर जाकर बेच सकते हो अपनी ब्रांडिंग के साथ में। जी हाँ दोस्तों, इससे आपकी प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। अगर कहीं आपको cotton wick business में लॉस होता है तो आप उसको एक आध महीने तक बियर कीजिए, क्योंकि लॉन्ग टर्म अपॉर्चुनिटी आपके पास काफी ज्यादा है इस बिजनेस से रिलेटेड, जैसा मैं ऑलरेडी कॉस्ट एनालिसिस में बता चुका हूं। सबसे पहले तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब अगला बिजनेस video मैं आपकी कमेंट के ऊपर बताऊंगा, तो नीचे कमेंट कीजिए आप कौन से बिजनेस के बारे में जानना चाहते हैं, हम उसका भी कॉस्ट एनालिसिस करेंगे, ठीक इसी तरह जैसा हमने इस वीडियो में किया था। और अगर कहीं आपको थोड़ा सा भी वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। हम मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, और मुझे मोटिवेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।